Hello students, welcome again to learn with Ditiman. तो आज हम करने वाले हैं पॉलिटी का क्लास नाइन्थ का चैप्टर नंबर वन, और ये चैप्टर का नाम है भारत का राजनीतिक विकास। आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा क्योंकि इस चैप्टर में उन्नीस सौ सैंतालीस से पहले यानी स्वतंत्रता से पहले और बाद में जो रियासतें थीं उन्हें किस तरीके से भारत में उनका विलय किया गया, उसके बाद राज्य बने, तो सभी प्रोसेस जो है वो हम इस चैप्टर में अच्छे से समझ लेंगे। लास्ट जो मैंने आपका टेस्ट लिया था हिस्ट्री का क्लास सिक्स का, तो वहाँ पर देखिए मैंने कहा था कि जिसके 29 या 30 मार्क्स आएंगे तो यानी उनकी तैयारी जो है वो बहुत अच्छी चल रही है। तो आप ऐसा मत करिए, देखिए बहुत कम बच्चों के जो मार्क्स हैं वो 28 या 29 आए, मात्र तीन बच्चे, जिसमें देखिए मैंने आप बताती हूँ आपको कि एक आनंद जिसके 29 आए, गुरुदेवा 28 आए, एलजी 28, विनोद 28, ठीक है, बाकी अमानत के 27, प्रियंका के 27, राजेंद्र के 27, संदीप के 27, श्वेता, ललिता, सीमा, अप्पू, इनके 26 आए। तो देखिए ये जो मार्क्स हैं फिर भी अच्छे हैं क्योंकि ये लोग मेहनत कर रहे हैं। बाकी जो स्टूडेंट्स हैं जिनके मार्क्स इनसे भी कम आ रहे हैं, तो अभी तो हम क्लास सिक्स का ही टेस्ट ले रहे थे, तो वहाँ आपके इतने कम मार्क्स जो है वो नहीं आने चाहिए। तो आपकी तैयारी जो है वो अच्छी करिए क्योंकि आप संपूर्ण इतिहास का टेस्ट जो है वह आपको एग्जाम में करना होगा। ऐसा नहीं होगा कि क्लास सिक्स का ही लिया जाएगा या सेवन्थ का ही लिया जाएगा। तो आगे आगे भागने से अच्छा है कि उसको अच्छे से करिए, ठीक है। और vacancy जो है अब इनको आप साइड में रखिए, vacancy कब आएगी, नोटिफिकेशन कब आएगा, पहले आप अपनी तैयारी तो करिए। अब नेक्स्ट जो है वो आपका हिस्ट्री का क्लास सेवन्थ का, संपूर्ण सेवन्थ क्लास का टेस्ट होगा। तैयारी जो है वो करिए और मैं आपको इसकी इंफॉर्मेशन जो है वो दे दूंगी। चलिए आज की क्लास स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन, 1947, 1947 से पहले अंग्रेजों ने भारत को किन दो भागों में विभक्त किया था? आंसर है कि अंग्रेजों ने स्वतंत्रता से पहले भारत को दो भागों में बांट रखा था, एक तो ब्रिटिश प्रांतों में यानी ब्रिटिश भारत और दूसरा देसी रियासतें। इसके अलावा केंद्र शासित जो प्रदेश था वो भी बनाया हुआ था, ठीक है। तो अंग्रेजों ने भारत को दो भागों में बांट रखा था, एक ब्रिटिश भारत और दूसरा देसी रियासतें।
क्वेश्चन सेकंड, 1947 से पूर्व भारत में कितनी रियासतें थी? तो उस वक्त भारत में पाँच सौ बासठ रियासतें थीं। देखिए, जैसे हम आज देखते हैं हमारे 28 राज्य हैं, 8 केंद्र शासित प्रदेश हैं, तो उस समय जो रियासतें थीं वो पाँच सौ बासठ रियासतें थीं। तो अगर टोटल देखा जाए तो उस वक्त 565 थी, लेकिन तीन रियासतें जो थीं वो अपने आप को स्वतंत्र मानती थीं और जब भारत का जब विलय किया, भारत में जब इन रियासतों का विलय किया गया तो तीन रियासतों ने तो मना ही कर दिया था शामिल होने से। उसके बारे में हम आगे देखेंगे। क्वेश्चन थर्ड, कौन सी तीन रियासतें भारत में नहीं मिलना चाहती थी? तो वो तीन रियासतें थी कश्मीर, हैदराबाद व जूनागढ़, जो गुजरात में पड़ता है। तो देखिए, हैदराबाद जो था वो बिल्कुल भारत के मध्य मध्य में ही है, यानी मध्य से थोड़ा सा अगर दक्षिण की तरफ जाएंगे तो वहां पर पड़ता है जूनागढ़, जो कि बहुत ज्यादा फेमस जगह थी, क्योंकि वहां पर हम देखते हैं कि जो आपका सोमनाथ मंदिर है उसके लिए फेमस था, ठीक है। और कश्मीर, जिसका आज भी कश्मीर जिसको पाकिस्तान जो है वो अपना क्षेत्र मानता है और उस पर अवैध कब्जा किया हुआ है। तो ये जो तीनों क्षेत्र थे, तीनों रियासतें थी, ये भारत में नहीं मिलना चाहती थी। बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको आप याद रखिएगा। नेक्स्ट है, जो बच्चे नोट्स बना रहे हैं तो वो प्लीज नोट्स भी बनाते जाएं। वर्ष 1946 में भारत की अंतरिम सरकार का गठन हुआ, तब राजनीतिक विभाग का प्रशासन किसे सौंपा गया? तो अंतिम सरकार का गठन हुआ तो राजनीतिक विभाग का प्रशासन जो है वह गृह मंत्रालय को सौंपा गया। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, रियासती विभाग का गठन कब हुआ और उसके अध्यक्ष कौन थे? तो इस क्वेश्चन पर आपको लगाना है स्टार, क्योंकि ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। रियासती विभाग का गठन कब हुआ? 5 जुलाई 1947 को हुआ। अध्यक्ष जो थे वह सरदार वल्लभ भाई पटेल थे और वीपी मेनन जो थे उनको सचिव बनाया गया था। 1947 के समय वायसराय कौन थे? तो वायसराय जो थे वो थे लॉर्ड माउंटबेटन, ठीक है। 1947 के समय वायसराय कौन थे? Lord Mountbatten. Next है, स्वतंत्रता के समय रियासती विभाग के गठन के समय सचिव किसे बनाया गया? तो हमें पता है कि रियासती विभाग का गठन 5 जुलाई 1947 को हुआ था। सरदार वल्लभ भाई पटेल को अध्यक्ष बनाया गया था और वीपी मेनन को सचिव बनाया गया था।
क्वेश्चन एट, किसने 15 अगस्त 1947 से पूर्व ही अधिकांश रियासतों का विलय करवाने के लिए एक विलय पत्र तैयार करवाया? रियासतें जो थी वो 565 थी, तो अब इनको एक भारत एक भारत बनाने के लिए एक विलय पत्र तैयार करवाया गया कि अब ये अलग-अलग रियासतें नहीं होंगी, ना ही ये स्वतंत्र होंगी, ये केवल एक भारत में भारत में इनका विलय किया जाएगा। तो एक पत्र तैयार करवाया गया। तो इसमें सबसे ज्यादा कार्य जो है वह वल्लभ भाई पटेल का है, यानी वल्लभ भाई पटेल को इसका श्रेय जाता है। इसके साथ उनकी सहायता की वीपी मेनन ने। ठीक है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है ये कि जब 15 अगस्त 1947 से पहले अधिकांश रियासतों का विलय के लिए जो विलय पत्र तैयार करवाया गया था वो वल्लभ भाई पटेल के प्रयासों से हुआ था और उनका साथ किसने दिया था? वीपी मेनन ने। कश्मीर पर 1925 ईस्वी में किसका शासन था? तो कश्मीर जो था वो ऐसी रियासत थी जो कि मना कर रही थी उस विलय पत्र के साथ हस्ताक्षर करने के लिए कि हम नहीं करेंगे, हम इसमें नहीं विलय होंगे। तो इस पर शासन जो है वह था महाराजा हरि सिंह का। ठीक है, किसका था? महाराजा हरि सिंह का। नेक्स्ट है, महाराजा हरि सिंह ने भारतवर्ष में जम्मू कश्मीर का विलय पत्र पर हस्ताक्षर कब किया? तो महाराजा हरि सिंह ने 26 अक्टूबर 1947 को जम्मू कश्मीर का विलय पत्र पर हस्ताक्षर कर दिया कि हम तो भारत में मिलना चाहते हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 11, 1950 में भारत के संविधान की किस अनुसूची में जम्मू कश्मीर को शामिल किया गया? तो इसका आंसर है कि संविधान की जो पहली अनुसूची है उसके भाग ख में, ठीक है, उसके भाग ख में जम्मू कश्मीर को शामिल किया गया। नेक्स्ट है 12, हैदराबाद को भारत में विलय के सवाल को सांप्रदायिक समस्या बनाकर किस उग्रवादी ने मुस्लिम सांप्रदायिक संगठन तैयार किया? तो एक हैदराबाद भी था जो कि विलय पत्र पर हस्ताक्षर करने के इनकार कर रहा था, क्योंकि वहां का जो नवाब था वो एक मुस्लिम था, जनता तो थी हिंदू, वो मिलना चाहती थी भारत में, लेकिन निजाम जो था वह मिलना चाहता था पाकिस्तान में। ठीक है, तो वह भी खिलाफ था कि हैदराबाद जो है उसे हम नहीं विलय विलय पत्र पर साइन नहीं करेंगे। तो वहीं पर एक उग्रवादी जो मुस्लिम सांप्रदायिक का संगठन किया जिसने, वह भी इस चीज को उग्र रूप दे रहा था, उसका नाम था रज्जाकार नामक उग्रवादी। बिल्कुल याद रखना है इसको कि हैदराबाद को भारत में विलय के सवाल को सांप्रदायिक समस्या बनाया किसने? रज्जाकार नामक उग्रवादी ने। इसी ने मुस्लिम सांप्रदायिक संगठन तैयार किया।
नेक्स्ट है, हैदराबाद का निजाम किसकी सहायता से हैदराबाद को स्वतंत्र राज्य बनाने के सपने देख रहा था? तो आपको पता है कि अगर आप भारत का मैप देखते हैं तो देखिएगा हैदराबाद बिल्कुल सेंटर से थोड़ा सा नीचे ही है। अगर ये अपने आप को स्वतंत्र घोषित कर देगा तो भारत जो है वो किस तरीके का दिखाई देगा, और बीच में जैसे कश्मीर जो है वो आजकल पहले प्रॉब्लमेटिक था, उसी तरीके से हैदराबाद जो है वो भी समस्या बन जाती। तो जो निजाम था वह हैदराबाद को स्वतंत्र राज्य बनाने के सपने देख रहा था, जो कि मोहम्मद अली जिन्ना की सहायता से। मोहम्मद अली जिन्ना वही थे जो कि पाकिस्तान के जनक माने जाते हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन 14, हैदराबाद को भारत में विलय के लिए सरदार वल्लभ भाई पटेल ने कौन सी कार्रवाई की? कि हैदराबाद जो है वह मिलना नहीं चाहता है भारत में, तो अपने आप को स्वतंत्र घोषित करना चाहता है, लेकिन जनता जो है वो क्या डिमांड कर रही थी कि हम तो भारत में ही मिलेंगे, हम तो भारत में ही शामिल होंगे। तो सरदार वल्लभ भाई पटेल को जब कोई रास्ता नहीं दिखा तो उन्होंने भारतीय सेना का जो हमला है वह करवाया, ठीक है, उसे नाम दिया गया ऑपरेशन पोलो का, ठीक है, ऑपरेशन पोलो का नाम दिया गया। तो उसके बाद हैदराबाद का जो निजाम था उसको भी हथियार डालने पड़े। हैदराबाद का भारत में एकीकरण कब हुआ? 17 सितंबर 1948 को हैदराबाद का भारत में एकीकरण हुआ। तो ये आपके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा कि हैदराबाद का भारत में एकीकरण कब हुआ, 1948 में। डेट आपको याद रखनी है 17 सितंबर। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 16, जूनागढ़ का भारत में विलय कब हुआ? तो हमने देखा 1947 में तो महाराजा हरि सिंह ने जम्मू कश्मीर का विलय पत्र पर हस्ताक्षर कर दिया था, यानी कि जम्मू कश्मीर जो था वह भारत में मिल गया। उसके बाद 1947 में हैदराबाद वह भी मिल गया। और जो तीसरा था, तीसरी रियासत जो नहीं मिलना चाहती थी, उसका भारत में विलय हुआ 1948 में, ठीक है। तो डेट आपको याद रहेंगी, क्या था? जम्मू कश्मीर 1947, हैदराबाद 1948 और जूनागढ़ भी 1948, ठीक है। तो हैदराबाद और जूनागढ़ इनकी जो आपको मंथ है वो याद रखना है। सितंबर में तो हुआ था हैदराबाद और फरवरी में हुआ था जूनागढ़, ठीक है। स्वतंत्रता के समय जूनागढ़ का नवाब कौन था?
तो जूनागढ़ का नवाब था मोहब्बत खान और हैदराबाद में हमने देखा निजाम था, ठीक है। तो ये समस्या इसलिए भी पैदा कर रहे थे क्योंकि जनता तो हिंदू थी, वो तो कह रही थी हम भारत में ही रहेंगे, पाकिस्तान में नहीं शामिल होंगे, लेकिन ये जो थे नवाब ये मुसलमान थे, तो ये पाकिस्तान में मिलना चाहते थे। जूनागढ़ रियासत का मुख्य मंदिर और जैन तीर्थ कौन सा था? तो जूनागढ़ जो रियासत थी वो बहुत ज्यादा महत्व रखती थी भारत के लिए, क्योंकि यहाँ पड़ता है सोमनाथ मंदिर और जैन तीर्थ गिरनार। तो सोमनाथ मंदिर तो आपको पता है, जब मुगल काल पढ़ा था हमने वहां भी देखा था कि सोमनाथ मंदिर पर आक्रमण करने के लिए बहुत सारे मुगल शासकों ने बहुत प्रयास किए थे, ठीक है। तो ये जो ये भारत की एक शोभा ही थी, तो इसलिए जो जूनागढ़ रियासत थी वह कहाँ मिलना चाहती थी? पाकिस्तान में मिलना चाहती थी, लेकिन बाद में यह भी भारत में मिल गई। तो यहाँ पर क्वेश्चन आपसे ये भी पूछा जा सकता है कि सोमनाथ मंदिर कहाँ पड़ता है, तो आप याद रखेंगे गुजरात के जूनागढ़ जो रियासत थी वहां, और जैन तीर्थ गिरनार भी वहीं पर पड़ता है। गोवा का भारत में विलय कब हुआ? तो गोवा का जो भारत में विलय हुआ वह हुआ 1961 में। कब हुआ? 1961 में। देखिए आप इन प्रश्नों को यहीं पर याद कर लीजिए और दो बार और इस वीडियो को देखेंगे आपको ये बहुत अच्छे से समझ में आ जाएंगे। जैसे आप एक स्टोरी जो है वो सुनते हैं उसी तरीके से क्वेश्चंस की सीरीज जो है वो अपने माइंड में रखिए, जिससे कि ये आप कभी भी ना भूलें, क्योंकि स्टोरी जो है वो आपको हमेशा याद ही रहती है। तो मैं ऐसा सोचती हूँ कि आप लोग जैसे कि आपस में बातें करते हैं उसी तरीके से क्वेश्चन आंसर की सीरीज जो है वो होनी चाहिए, जिससे आपका टॉपिक कंप्लीट तो होता ही है और आपको ये याद भी हो जाएंगे। तो ये कितने इंपॉर्टेंट है, इसकी इम्पोर्टेंस जो है वो आपको एग्जाम में पता चलेगी, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, इसका सेकंड पार्ट होगा और आपका ये चैप्टर जो है वो कंप्लीट हो जाएगा। Thank you.